हेलो व्यूवर्स वेलकम बैक टो मैं चैनल उमीद करती हूँ क्या आप सब ठिक ठाक होंगे आज की वीडियो एक डिटेल रिव्यू वीडियो है जिसमें मैं आपके साथ में अनियन ओल के बैनेफिट्स को शेयर करूंगी काइनली वीडियो को एंट तक जरूर दिखेगा चै जब अन्यसूस हो रहा है या आपको प्रीमिजूर ग्रे हेर नजर आ रहे है जैन आप अनियन ओल को जरूर ट्रॉय करें अनियन ओल में एकसेस अमाउंट में पूटाइशिम और सुल्फर होता है और यह दोनों चीज़े मिलके आपकी बालों की हाल्थ को इंक्रीज करती है अगर आप इसे अपनी स्केल्फ पे लगाएंगे तो आपकी स्केल्फ की पी एच मिंटेन होगी जिसकी वजह से आपकी हेर फॉलिकल्स को प्रॉपर नरिश्मेंट मिलेगी आपकी हेर फॉलिकल्स पे कोई बैक्टिरिया ग्रोर नहीं करेंगे क्योंकि अनियन ओल में एंट स्ट्रेंड की इलासिसिटी को इंक्रीज करेगा और जो स्प्रिट एंट की कम्प्लेइन है या बाल पूट जाने की कम्प्लेइन है वो भी इवेंचली खतम हो जाएगी यह तमाम रिजल्स तब शो होते हैं जब आप किसी भी चीज़ को मुसलसल अप्लाए करते हैं अब अनियन ओयल को आपने बालों पे अपलाए कैसे करना है आपने बालों की रूट्स निकालनी है शाखे निकालनी है और रूट्स पे अपलाए करना है अपनी फिंगर टिप से और थोड़ा सा मसाज भी करना है इससे यह होगा कि अनियन ओयल आपकी स्कैल्प में अब्ज प्रेट कर जाएगा अनियन ओल के लावा भी काफी सारे बेनेफिट्स हैं और मैंने अपने चैनल पर शेयर भी किया है कि आप अनियन ओल को घर पे कैसे बना सकते हैं वो वीडियो भी मैं आई बटन में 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 इसके लावा मैं हर्ब गार्डन का लिंक भी नीचे करती हूं और जो सबसे पहला मुझे इसके रिजल्ट मिला था वो था वाव रेक्शन क्योंकि मेरे बाल हैं फ्रीजी मैं जब शावर लेकर आती हूं और जब मेरे बाल एर ड्राइ होते हैं तो ऐसे लगता है कि जैसे बांब फट गया हो लेकिन जब मैंने यह आयल ट्राइ होने दिया और मुझे फील हुआ कि मेरे बालों में जान आ गई है मेरे बाल दुखते नहीं है अप मेरे स्कैल्प मुझे इरिटेट नहीं करती हूं तो बाल दुखते नहीं हैं उंग्लियां फेरती हूं तो टूपते नहीं है बाल और यह तमाम रिजल्स मैं आपको ऐसे कह सकती हूँ क्योंकि मैं मुझसल इसे अपलाइ कर रही हूँ तो आइ होप ये वीडियो आप सब के लिए हैल्फू रही होगी तो तमाम लोग जिनको बालों की कम्प्लेइन हैं जिनको बाल जो चाहती हैं कि उनके बाल फिर से जानदार हो जाएं वो डेफिनिटी अन्यन ओल को जरूर ट्राइ करें और मुझे आपने कॉमेंट्स में जरूर बताना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है या आप मेंसे अगर कोई ये प्रोड़क्ट ट्राइ कर रहा है अपने रिव्यूस मेरे साथ जरूर शेयर करियेगा I'll see you in the next वीडियो Till then Allah Hafiz, take care